नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षकों के लिए पुरानी हाजिरी सिस्टम से होगा बदलाव। कोरोना को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने जारी की advisory. Bihar से इक्कीस IPS का हुआ प्रमोशन। अब Bihar सरकार ग्राम कचहरी चलाने के लिए पहले से देगी अधिक पैसे। इकतीस साल बाद फिर से साउथ अफ्रीका की धरती पर टेस्ट सीरीज अपने नाम करने की कोशिश में टीम इंडिया। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षकों के लिए पुरानी हाजिरी सिस्टम में होगा बदलाव। आए दिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक शिक्षा व्यवस्था में सुधार को लेकर कई नए फरमान जारी कर रहे हैं। अब इसी कड़ी में उन्होंने शिक्षकों के हाजिरी सिस्टम में कुछ बदलाव किए हैं, जिसके तहत उन्होंने पुराने हाजिरी सिस्टम को ही खत्म कर दिया है। शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों की उपस्थिति दर्ज करने को लेकर पत्र जारी करते हुए नए पैटर्न सेट किए गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार अब आने वाले नए साल से इस नए सिस्टम को लागू किया जाएगा। पत्र के माध्यम से कहा गया है कि अब स्कूलों में साल में बारह रजिस्टर में शिक्षकों की हाजिरी बनेगी। पहले एक ही रजिस्टर होते थे जिनमें पूरे बारह पन्ने में महीने की उपस्थिति शिक्षकों द्वारा दर्ज की जाती थी, जिसके तहत एक पन्ने में पूरे एक महीने की हाजिरी और बारह महीने के लिए बारह पन्ने होते थे। लेकिन नए नियम के अनुसार स्कूल के सभी कर्मी और शिक्षकों को हर दिन एक पन्ने में ही अपनी हाजिरी दर्ज करनी होगी। वहीं दूसरे दिन वे दूसरे पन्ने का उपयोग करेंगे। उपस्थिति दर्ज करने के दौरान शिक्षक अपने हस्ताक्षर के साथ स्कूल आने का समय और स्कूल में पढ़ाई का विवरण भी दर्ज करेंगे। Bihar में किस IPS का हुआ प्रमोशन? Bihar में आज IPS के प्रमोशन को लेकर खबर सामने आई है। प्रमोशन मिले IPS में तीन को डीआईजी से आईजी, ग्यारह एसएसपी को डीआईजी और सात एसपी को कनीय से प्रवर कोटि यानी सिलेक्शन ग्रेड में प्रमोशन मिले हैं। इसकी अधिसूचना गृह विभाग द्वारा जारी की जा चुकी है। प्रमोशन मिले ये IPS अधिकारी आगामी नए साल से अपने नए पदभार को ग्रहण करेंगे। गृह विभाग से जो जानकारी सामने आई है उसके अनुसार कोसी रेंज के डीआईजी शिवदीप लांडे, सीआईडी की डीआईजी गरिमा मलिक और निगरानी की डीआईजी एस प्रेमलता को आईजी रैंक में प्रमोशन मिले हैं। बता दें कि ये दो हज़ार छह बैच के Bihar कैडर के IPS हैं। अब Bihar सरकार ग्राम कचहरी चलाने के लिए पहले से देगी अधिक पैसे। लोकतंत्र को मजबूत करने में पंचायती राज व्यवस्था का सुदृढ़ होना भी बहुत जरूरी होता है। अब Bihar सरकार ने पंचायती राज व्यवस्था में और सुधार को लेकर एक कदम आगे बढ़ाया है, ताकि पंचायत स्तर के जनप्रतिनिधियों को ग्राम कचहरी के काम काज करने में किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। इसके लिए सरपंचों को हर महीने ग्राम कचहरी चलाने के लिए एक हजार रुपए दिए जाएंगे। पहले इसके लिए उन्हें केवल पाँच सौ रुपये ही दिए जाते थे। बता दें कि Bihar सरकार द्वारा यह फैसला बढ़ती हुई महंगाई को देख कर लिया गया है। साथ ही पंचायत राज विभाग ने किराए के भवन में अनिवार्य रूप से आठ सौ वर्ग फीट एरिया सुनिश्चित करने की बात कही है, ताकि ग्राम कचहरी के दौरान लोगों को अधिक परेशानी का सामना न करना पड़े। साथ ही विभाग द्वारा दिए गए निर्देश में कहा गया है कि किसी भी हाल में किराए का भवन पंच या सरपंच का नहीं होगा।
Bihari Birthday में आज हम बात करेंगे Ramvriksha Benipuri के बारे में। ये पेशे से एक महान विचारक, चिंतक, पत्रकार और क्रांतिकारी साहित्यकार थे। इनका जन्म Bihar के मुजफ्फरपुर जिले में आज के दिन वर्ष 1899 में हुआ था। इन्होंने साहित्यकार के रूप में हिंदी जगत में अपनी कई अमीर छाप छोड़ी, जिनमें चिता के फूल, लाल तारा, माटी की मूरत, गेहूं और गुलाब जैसे कई कहानी संग्रह शामिल हैं। इसके अलावा इनके कई उपन्यास, यात्रा वृत्त, नाटक, जीवनियां और संस्करण देखने को मिल जाएंगे। अपने क्रांतिकारी रचनाओं के कारण इन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा था। जेल में जाने के बावजूद भी इन्होंने कई रचनाएं लिखी। Bihar के हिंदी साहित्य सम्मेलन में इनकी भूमिका महत्वपूर्ण रही है। स्वतंत्रता के बाद इन्होंने अपने साहित्यिक रचना से देश और समाज के नवनिर्माण के कार्य किए हैं। कोरोना को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने जारी की advisory. बीते 24 घंटे में Bihar में अब तक कोरोना के एक भी मामले सामने नहीं मिले हैं, लेकिन फिर स्वास्थ्य विभाग कोरोना को लेकर अलर्ट मोड में आ चुका है। इसी कड़ी में स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत द्वारा advisory जारी की गई है, जिसके तहत पटना, गया और दरभंगा एयरपोर्ट पर आने वाले यात्रियों की रैंडम कोरोना जांच करवाई जाएंगी। कोरोना को लेकर अपर मुख्य सचिव ने राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों के प्राचार्य और अधीक्षक, जिला अस्पताल समेत प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के प्रभारी और सभी सिविल सर्जन के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। इस दौरान उन्होंने कहा कि कोरोना की आरटीपीसीआर जांच की संख्या बढ़ाई जाए। इसके साथ ही उन्होंने अस्पतालों में आने वाले सभी लोगों के लिए मास्क पहनना अनिवार्य किया है। इकतीस अपराधियों पर STF ने की इनाम की घोषणा। राज्य सरकार ने प्रदेश में बढ़ते अपराध को लेकर बड़ा फैसला लिया है। दरअसल प्रदेश सरकार ने बढ़ते क्राइम को देखते हुए STF यानी स्पेशल टास्क फोर्स को इसकी जिम्मेदारी दी है। जिम्मेदारी मिलते ही छह नक्सलियों के साथ इकतीस फरार बदमाशों की सूची स्पेशल टास्क फोर्स द्वारा जारी की गई है। बता दें कि जिन बदमाशों की सूची जारी की गई है, पुलिस ने इन पर पहले से ही इनाम देने की घोषणा कर रखी है। STF के अपर पुलिस महानिदेशक सुशील कुमार खोपड़े द्वारा बताया गया कि इन कुख्यात अपराधियों को दबोचने के लिए STF के जवान कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। बता दें कि जिन इकतीस बदमाशों की सूची जारी हुई है, उनमें से पंद्रह बदमाशों पर तीन लाख रुपए के इनाम रखे गए हैं, तो वहीं बारह बदमाशों पर दो लाख रुपए और बाकी चार बदमाशों पर एक लाख रुपए के इनाम की घोषणा की गई है। जो भी लोग इन बदमाशों की सूचना पुलिस तक पहुंचाएंगे, उन्हें ये इनाम दिए जाएंगे, लेकिन इनाम देने की शर्त भी रखी गई है। सूचना देने वाले को इनाम तभी मिलेगा जब इन अपराधियों को धर दबोचा जा सकेगा। शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण के परिणाम जारी करने की प्रक्रिया हुई शुरू। शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण का रिजल्ट बीपीएससी द्वारा जारी करना शुरू किया जा चुका है। सबसे पहले ये रिजल्ट क्लास सिक्स से एट के लिए मैथ और साइंस के अभ्यर्थियों के जारी हुए हैं, जिनमें कुल ग्यारह हजार तीन सौ उनसठ अभ्यर्थियों का नाम सामने आया है। इस मेरिट लिस्ट में पहले नंबर पर सचिन कुमार मिश्रा का नाम सामने आया है। वहीं कुल अड़तीस उम्मीदवारों का चयन सात दिसंबर को आयोजित बीसी ईबीसी वेलफेयर डिपार्टमेंट और एससी एसटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के प्रधानाध्यापक पद के लिए हुआ है। वहीं आयोग द्वारा कुल साठ उम्मीदवारों को संगीत या कला विषय में सफल घोषित किया गया है। यह घोषणा सात दिसंबर को आयोजित विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर हुई है, जो पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के वर्ग नौ से दस एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के वर्ग छह से दस के लिए हैं।
हालांकि रिजल्ट आने की प्रक्रिया अभी जारी है। आयोग के अनुसार एक सप्ताह में सभी रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। बता दें कि कुल आठ दशमलव चार एक लाख अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा के लिए आवेदन किया था। हालांकि परीक्षा में सात लाख हालांकि परीक्षा में सात लाख अभ्यर्थी ही शामिल हुए। फिलहाल 25 दिसंबर से शिक्षक अभ्यर्थियों के काउंसलिंग की संभावना जताई जा रही। दरभंगा जिले से लाखों की ठगी कर फाइनेंस कंपनी हुई फरार। Bihar के दरभंगा जिले से लगभग 30 लाख रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। दरअसल कोई समृद्धि माइक्रो फाइनेंस कंपनी महिलाओं से लाखों की ठगी करके फरार हो गई है। यह फाइनेंस कंपनी दरभंगा जिले के सिंहवाड़ा प्रखंड के सिमरी पंचायत में एक आवासीय परिसर में संचालित हो रही थी। यह कंपनी सत्रह लोगों का ग्रुप बनाकर गैस, चूल्हा, पंखा, थर्मस कुकर और आयरन आदि देने के नाम पर लाखों रुपए जमा कर रही थी। जिन्होंने भी इसमें पैसे लगाए थे उन्हें शुक्रवार को सामान देने के लिए बुलाया गया था, लेकिन जब ग्राहक यहां आए तब तक कंपनी यहां से फरार हो चुकी थी। मामले को लेकर इसमें शामिल महिला पुरुष खाता धारक काफी आक्रोशित हैं। हालांकि थानाध्यक्ष पूजा कुमारी द्वारा बताया गया कि फाइनेंस कंपनी के कार्यालय का ताला तोड़कर निरीक्षण किया तो कुर्सी, टेबल और दो चौकी के अलावा कोई सामान बरामद नहीं हुए हैं। हालांकि मामले में पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही। महाबोधि मंदिर परिसर में बौद्ध धर्म गुरु Dalai Lama ने विश्व शांति के लिए की पूजा अर्चना। तिब्बती बौद्ध धर्म गुरु Dalai Lama द्वारा विश्व शांति के लिए भगवान बुद्ध की ज्ञान स्थली बोधगया के महाबोधि मंदिर परिसर में स्थित बोधि वृक्ष के नीचे विशेष पूजा अर्चना की गई है। इस पूजा में बौद्ध श्रद्धालु हजारों की संख्या में शामिल हुए थे। कई श्रद्धालु तो केवल Dalai Lama के दर्शन के लिए ही महाबोधि मंदिर में बैठे थे। इस मौके पर Dalai Lama ने कहा कि बोधगया पावन भूमि है, जो विश्व की खास स्थली में से एक है। यहाँ बुद्ध भूमि में आने पर हर किसी को शांति मिलती है। इस पावन भूमि में भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। यहाँ विश्व से लोग भगवान बुद्ध के दर्शन के लिए आते हैं। यहाँ सभी को शांति मिलती है। बोधगया विश्व की खास स्थली है। Sushil Modi ने CM Nitish पर कसा तंज। दिल्ली में इंडिया गठबंधन की बैठक के बाद आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी जारी है। भाजपा के नेता तो इंडिया गठबंधन को अस्थायी गठबंधन तक करार दे रहे हैं। अब इसी कड़ी में भाजपा नेता सुशील कुमार मोदी ने भी राजद और जदयू को अपने निशाने पर लिया है। उन्होंने कहा है कि Tejashwi दिल्ली में इंडी गठबंधन की बैठक में लिट्टी चोखा खाने गए थे, लेकिन नीतीश कुमार को संयोजक बनाने के नाम पर चुप्पी साध ली है। जब ममता बनर्जी और केजरीवाल ने मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रस्तावित किया तो Tejashwi ने चुप्पी साधी रखी। एक शब्द भी उनके मुंह से नीतीश कुमार के लिए नहीं निकला। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के साथ खेला कर रही है। नीतीश कुमार भी भ्रम में जी रहे हैं कि राजद उनका नाम पीएम उम्मीदवार के लिए आगे रखेगी। राजद कभी भी नीतीश कुमार का नाम आगे नहीं रखेगी। आगे उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार भाजपा छोड़कर राजद में इसलिए गए थे कि उन्हें प्रधानमंत्री पद के लिए समर्थन मिले, लेकिन उनका हाल न माया मिली न राम वाली बात हो गई।
एक बार फिर ईडी ने Tejashwi Yadav को समन किया जारी। ईडी ने नौकरी के बदले जमीन घोटाला मामले में Bihar के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav से पूछताछ को लेकर समन जारी कर 5 जनवरी को दिल्ली स्थित ईडी मुख्यालय में बुलाया है। बता दें कि ईडी ने Tejashwi को पूछताछ के लिए 22 दिसंबर को ही बुलाया था, लेकिन समन जारी होने के बावजूद भी वे ईडी के पास नहीं पहुंचे। बता दें कि यह मामला लालू यादव के रेल मंत्री रहने के दौरान का है, जब वर्ष 2004 से 2009 के बीच रेलवे ग्रुप डी में नौकरी देने के बदले उनसे जमीन लेने का मामला सामने आया था और इसमें आरोपी लालू यादव को बनाया गया था। हालांकि इस मामले में अब Tejashwi Yadav का नाम भी सामने आने से ईडी उन्हें पूछताछ के लिए समन जारी कर रही। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने जदयू का राजद में विलय होने का किया दावा। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने नीतीश सरकार पर तंज कसा है। दरअसल उन्होंने कहा है कि राज्य में कानून व्यवस्था भगवान भरोसे चल रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि उनकी मुलाकात लालू यादव से हुई, जल्द ही जदयू का विलय हो जाएगा। उन्होंने बताया कि मेरा और लालू जी का पुराना नाता है। लालू जी ने मुझे जो कहा वो मैं राजनीतिक रूप से सभी को बता नहीं सकता, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि आने वाले दिनों में जदयू का विलय राजद में होने जा रहा। जब पार्टी का विलय हो जाएगा तो फिर इनके बीच सीट का बंटवारा कहाँ होना है। हालांकि मामले को लेकर Tejashwi का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि सुर्खियों में रहना है तो कुछ तो बोलना ही होगा। Bihar के जिले में स्थानीय सांसद उम्मीदवार की उठी मांग। 2024 लोकसभा चुनाव में आने में अब महज कुछ ही दिन बचे हैं। कई राजनीतिक पार्टियां अभी से ही इसके तैयारी में लग चुकी हैं। अब इसी तैयारियों के बीच Bihar के नवादा में कुछ पोस्टर पॉलिटिक्स देखने को मिले। इस पोस्टर में स्थानीय नेता को प्रत्याशी बनाने की चर्चा देखने को मिली है। पोस्टर किसके द्वारा लगाया गया अभी तक इसकी जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन निवेदक के तौर पर नवादा लोकसभा वासी देखने को मिला। इस पोस्टर में लिखा गया है कि बाहरी भगाओ नवादा बचाओ, नहीं चाहिए बाहरी सांसद, अब की बार घर का सांसद, लोकल सांसद नहीं तो लोकल वोट नहीं, जैसे कई नारे देखने को मिले। इस पोस्टर को देखकर यह तो साफ हो चुका है कि नवादा के स्थानीय लोग स्थानीय उम्मीदवार की मांग कर रहे हैं। इकतीस साल बाद फिर से साउथ अफ्रीका की धरती पर टेस्ट सीरीज अपने नाम करने की कोशिश में टीम इंडिया। तीन मैचों की वनडे सीरीज में आखिरी मैच में भारतीय टीम ने दक्षिण अफ्रीका को अठहत्तर रनों से हराया और दो एक से सीरीज अपने नाम कर ली। अब दो मैचों की टेस्ट सीरीज भारत और साउथ अफ्रीका के बीच होनी है। इस टेस्ट सीरीज को लेकर भारत और साउथ अफ्रीका दोनों ही टीमें जोरों शोरों से तैयारी कर रही। दक्षिण अफ्रीका में वनडे सीरीज खेलने के लिए टीम इंडिया पहली बार रोहित शर्मा की कप्तानी में उतरने वाली है। बता दें कि साउथ अफ्रीका में टेस्ट सीरीज जीतने में एक बार भी भारतीय टीम बीते इकतीस सालों में कामयाब नहीं हो पाई है। ऐसे में एक बार फिर से टीम इंडिया साउथ अफ्रीका की धरती पर टेस्ट सीरीज अपने नाम करने की कोशिश करेगी। Bihar में आज ये रहेंगे पेट्रोल और डीजल के रेट। Bihar में पेट्रोल डीजल की कीमत आज जारी की जा चुकी है। इस बार पेट्रोल डीजल के रेट में लगभग किसी प्रकार का बदलाव देखने को नहीं मिला। जारी हुए कीमत के मुताबिक आज के पेट्रोल का दाम एक सौ नौ दशमलव दो तीन रुपए, तो वहीं डीजल का दाम पंचानवे दशमलव आठ आठ रुपए है। राजधानी पटना में पेट्रोल के रेट में 18 पैसे की बढ़ोतरी हुई है, तो वहीं डीजल के दाम में 17 पैसे की बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसके मुताबिक पटना में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव चार दो रुपये है, तो वहीं डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव दो एक रुपये है। अब बात करते हैं Bihar के अन्य जिलों में पेट्रोल के रेट की, तो इसके मुताबिक मुजफ्फरपुर में एक सौ आठ दशमलव एक नौ रुपये, भागलपुर में एक सौ आठ दशमलव पाँच छः रुपये, गया में एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपये, दरभंगा में एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपये, किशनगंज में एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये, मधुबनी में एक सौ आठ दशमलव पाँच छः रुपये, भोजपुर में एक सौ सात दशमलव आठ नौ रुपये, तो वहीं समस्तीपुर में एक सौ सात दशमलव छः शून्य रुपये, सिवान में एक सौ आठ दशमलव दो चार रुपये, पूर्णिया में एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपये, वैशाली में एक सौ सात दशमलव सात पाँच रुपये, औरंगाबाद में एक सौ आठ दशमलव छः आठ रुपये, तो वहीं बांका में एक सौ आठ दशमलव पाँच एक रुपये है। वहीं डीजल के रेट की बात करें तो उसके मुताबिक मुजफ्फरपुर में चौरानवे दशमलव नौ एक रुपये, भागलपुर में पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये, किशनगंज में पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये, गया में चौरानवे दशमलव छः नौ रुपये, दरभंगा में चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये, मधुबनी में पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये, भोजपुर में चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये, समस्तीपुर में चौरानवे दशमलव तीन पाँच रुपये, सिवान में चौरानवे दशमलव नौ सात रुपये, पूर्णिया में पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपये, वैशाली में चौरानवे दशमलव चार नौ रुपये, औरंगाबाद में पंचानवे दशमलव तीन आठ रुपये, तो वहीं बांका में पंचानवे दशमलव दो शून्य रुपये रहे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सादुल्ला पलवी, समित यादव, उमेश ऋषिदेव, सिफॉन कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, विजेंद्र सिंह, मोहम्मद साकिर हुसैन, रवि कुमार राम, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, सोनू यादव, कुमार कौशल सिंह, बाबूलाल मरांडी, रमन कुमार, राजकिशोर महतो, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar पुलिस को अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए और क्या-क्या तरीके अपनाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।